हम जान रहे हैं कॉन्सेप्ट ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। आपने जाना conductor plate, non conductor plate, charge दे रहे हैं, किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट होगा सबको पता है कि conductor प्लेट पर हमेशा charge reside only and only outer surface. जब नॉन conductor रहेगा तो चार्ज कहाँ रहेगा? In whole surface, whole volume में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। नॉन conductor में फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, बिल्कुल जानते हैं आप, लेकिन इसके अंदर एक कॉन्सेप्ट छुपा है, वो आज जानेंगे। आपने चार्ज दिया, conductor प्लेट पर चार्ज इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हुआ, ये आउटर सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, राइट। नॉन conductor को चार्ज दिया, वो पूरी प्लेट के अंदर पूरी सरफेस में फैला हुआ है, पूरी सरफेस में फैला हुआ है। इट मीन्स ये खुद एक चार्ज शीट, कई बार बच्चे कहते हैं कि इसमें सर conductor नॉन conductor ना लिखे, चार्ज शीट लिख दिया। तो देखो ये पूरा आप देख पा रहे होंगे, ये पूरा क्या बन गया? चार्ज शीट बन गया। ये पूरे का पूरा क्या बन गया? चार्ज शीट। इसलिए चार्ज शीट किसको बोला जाता है? नॉन conductor को। ये मेरे पास conductor प्लेट है तो यहाँ चार्ज होगा या फिर इसके बैक साइड में होगा, लेकिन नॉन conductor होगा तो ये पूरी ही सीट क्या होगी? चार्ज होगी। क्लियर? तो इस तरह से ये डिफरेंस है। अब जो मैं बताना चाह रहा हूं उस पर ध्यान दीजिएगा आप। देखो क्या कि मेरे पास यहां मुझे इस पी पॉइंट पर electric field लेना है, तो conductor पर जो आप electric field पॉजिटिव के कारण परपेंडिकुलर आउटवर्ड लेते हैं और इसका मैग्नीट्यूड लेते हैं सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। किसके लिए लिया आपने? फॉर conductor. किसके लिए बच्चों? फॉर conductor. लेकिन यही चीज जब आप नॉन conductor के लिए लेते हैं किसी पॉइंट पर तो परपेंडिकुलर आउटवर्ड, लेकिन यहाँ नॉन conductor के लिए लेते हैं तो क्या आता है? Sigma upon two epsilon naught. ठीक है, यहां तक तो ठीक है, है ना। लेकिन जैसे ही हम इसको पैरेलल प्लेट पर आते हैं, इस कॉन्सेप्ट के बाद देखिए आप लोग कि अब क्या हो रहा है कि ये जो कॉन्सेप्ट हमने लिया इसको मैं इधर रख रहा हूं, राइट। अब देखो यहां जब मैं ये conductor प्लेट ली, ये मैंने conductor प्लेट ली, इसको दिया चार्ज, केवल आउटर सरफेस में फैल गया और हमने यहां पे निकाला सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट आ गया। लेकिन मैं यदि ये सेम चार्ज डेंसिटी एक ही सरफेस पर कर दूं, ये सेम चार्ज डेंसिटी कहां पे कर दूं, एक ही सरफेस पे कर दूं, तब यहां पूरा चार्ज एक ही सतह पर है, तब यहां पे इंटेंसिटी क्या होगा। अब जब मैं इस चार्ज को यहां लेके आ गया तो अब चार्ज डेंसिटी क्या होगा यहाँ पे, तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नोट या अपॉन सिग्मा वन, यानी जब पूरा चार्ज यहाँ आ गया तो ये appear as non conductor sheet इसकी तरह, तो इट मीन्स यहाँ क्या होना चाहिए, सिग्मा अपॉन टू एप्सिलॉन, लेकिन CONDUCTOR का तो ये होता है, है ना कंफ्यूजन। तो इट मीन्स यहां पर जो हुआ कि हमारे पास नॉन CONDUCTOR की तरह बिहेव कर रहा है ये, तो फिर कुछ मिसिंग है, क्योंकि होना कितना चाहिए, इतना। तो it means something, something is missing here, something is missing here, यहाँ कुछ ना कुछ मिस है, नहीं तो यही चार्ज डेंसिटी जब मैं पूरी एक पे ये आवेशित परत बन गई, चार्ज सीट बन गया, फिर भी रिजल्ट CONDUCTOR है तो ये लेते हैं, लेकिन ये किस तरह इस तरह बिहेव कर रहे हैं जिसका sigma upon two epsilon naught, जबकि रिजल्ट ये होता है तो sigma upon two epsilon naught plus यहाँ पे कुछ sigma upon two epsilon naught होना चाहिए था, और फिर क्या होना चाहिए था CONDUCTOR। तो आप क्या इस मिसिंग टर्म को नहीं समझेंगे, और नहीं समझेंगे तो फिर कैपेसिटर में जब प्लेट आएंगी, आप यहाँ पे ये कि पॉजिटिव पूरा चार्ज यहाँ था, लेकिन जैसे ही हमने नेगेटिव रखी तो ये पूरा यहाँ रिसाइड हो जाता है यहाँ, और यहाँ पर इंटेंसिटी आप लेते हो तो CONDUCTOR प्लेट की आप प्लस ई वन और ये भी CONDUCTOR प्लेट ई वन, तो फिर sigma upon epsilon naught plus sigma upon epsilon naught two sigma upon epsilon naught लेते हो क्या? नहीं लेते हो ना। तो फिर ये सिग्मा अपॉन यहां पर जो लेते हो इनके बीच में, ये कहां से आता है फिर जब एक सरफेस पे आ गया? क्या इसको नहीं जानना चाहते आप लोग? यदि इसको जानना चाहते हैं तो मेरे साथ बने रहिए, मैं y sir, और आपको मैं मिलूंगा YouTube channel YCL Jodhpur. Thank you.